हेलो बेबी, कल मैंने जो तुम्हें फ़ोटो भेजा था, क्या तुमने उसमें कुछ अलग नोटिस किया?
फ़ोटो तो देखी हूँ पर कुछ समझी नहीं।
ये जो फ़ोटो दिख रहा है ना, इसमें आपके लिए कुछ और भी मैसेज है जिसको मैंने steganography की हेल्प से हाइड किया है।
सच में तुमने फ़ोटो में कुछ छुपाया है?
हाँ, अब अपने स्किल को यूज़ करो और उस मैसेज को ढूंढ लो।
ओके, मुझे देखने दो। ओह वाह, मुझे मिल गया। इसमें तो लिखा है happy birthday and my love.
Yes my love, यही था मैसेज।
वाह, इसीलिए तुम मुझे बहुत पसंद हो। तुम हमेशा कुछ स्पेशल करते हो और ये वाला तो सबसे अलग था। I love you my love.
Love you so much my love.
All right guys, बाकी की कन्वर्सेशन बाद में सुनना। क्या आप भी स्वास्तिका की तरह एक्साइटेड हैं जानने के लिए कि आखिर इन्फॉर्मेशन को इमेज में कैसे हाइड करते हैं? ऑफ कोर्स येस होगा, लेकिन लेकिन उससे पहले हम जानते हैं कि आखिर हमें ये चीज़ जानना ही क्यों है। तो इसको समझने के लिए आपको steganography और इसके हिस्ट्री के बारे में जानना पड़ेगा, जो कि हम यूज करते हैं अपने कॉन्फिडेंशियल डेटा को शेयर करने में। चलो इस चीज़ को बहुत ही आसान तरीके की मदद से जानते हैं। तो basically steganography is the practice of concealing information within another message और physical object to avoid detection. तो इसका मतलब क्या है कि ये एक तरह का आर्ट है जिसमें हम क्या करते हैं कि अपने ओरिजिनल इन्फॉर्मेशन को किसी और फिजिकल ऑब्जेक्ट या फिर मान लो किसी और मैसेज के अंदर हाइड करते हैं, जिससे कि जो डिटेक्शन हो या फिर हमारा जो मैसेज हो वो बहुत ही सिक्योर वे में और बहुत ही कॉन्फिडेंशियल वे में एक दूसरे के साथ शेयर हो सके। और अगर हम बात करें steganography के हिस्ट्री की, तो हजारों साल पहले से ही इसका इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन बस इसका फॉर्म चेंज हुआ है। तो अगर आप लोगों ने कभी हिस्ट्री बुक पढ़ा होगा या फिर जो स्टोरीज हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हमको सुनाते हैं उसमें भी हमें steganography के अंश मिलते हैं, जैसे कि invisible ink, wax tablet, null cipher, micro dots. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास है इनविजिबल इंक, जिसमें कि क्या होता था, पहले के ज़माने में राजा महाराजा के गुप्तचर रहते थे जो कि इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को इनविजिबल इंक की मदद से एक जगह से दूसरी जगह सेंड किया करते थे। वहीं पर अगर हम बात करें वैक्स टैबलेट की, तो ये एक तरह का ऐसा तरीका था जिसमें मोम के अंदर पेपर फोल्ड करके टैबलेट बनाया जाता था, जिसके अंदर सारी हिडन इन्फॉर्मेशन होती थी। और उसके बाद नॉल साइफर के अंदर नॉर्मल टेक्स्ट होता था जिसके अंदर कुछ अलग लैंग्वेज या फिर थोड़ी सी फ़ॉन्ट चेंज करके इंपॉर्टेंट मैसेज को हाइड किया जाता था। और फिर आता है माइक्रो डॉट्स, जो कि बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज किया जाता था। इसको आप प्रेजेंट डे में छोटे छोटे बबल्स जैसे बॉल आते हैं जिसको पानी में डालने के बाद उसका साइज इंक्रीज हो जाता है, उससे कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ पर भी वही होता है, सिंपल टेक्स्ट और मैसेज को बहुत ही स्मॉल साइज करके एक जगह से दूसरी जगह शेयर किया जाता था। तो अभी यही चीज़ें इवॉल्व होकर अपडेट हो चुकी हैं। प्रेजेंट टाइम में हम कंप्यूटर की मदद से इंपॉर्टेंट और कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन को अलग-अलग टेक्निक की मदद से शेयर करते हैं, जो कि नॉर्मल इंटरनेट यूजर आसानी से नहीं देख सकते हैं। और इन्हीं techniques के बारे में प्रैक्टिकली आगे हम जानने वाले हैं। तो यहाँ पर जैसे हिस्ट्री के अंदर वैक्स टैबलेट्स, इनविजिबल इंक थे, उसी तरह से यहाँ पर हमारे पास मॉडर्न ईरा में image steganography, text steganography, video steganography, audio steganography, file steganography, digital watermarking जैसे बहुत सारे ऐसे techniques मिलते हैं जिसकी मदद से हम अपने इन्फॉर्मेशन को हाइड कर सकते हैं किसी दूसरी फाइल्स के अंदर।
और आज की इस वीडियो के अंदर हम टेक्स्ट steganography के बारे में जानने वाले हैं, वो भी एक स्टोरी की मदद से, जिससे कि क्या होगा, हमें सीखने में भी इजी होगा और आपको देखने में भी मज़ा आएगा। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं अपने स्टोरी को, जिसके साथ साथ हम इसको प्रैक्टिकली यूज करके देखने वाले हैं। इमेजिन करो कि आप एक राज्य के मंत्री हैं और उस राज्य का राजा आपका परम मित्र है और राजा ने आपको अपनी प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी दे रखी है और आपने बहुत सारे गुप्तचर मतलब स्पाई लगा रखे हैं राजा को प्रोटेक्ट करने के लिए और किसी भी अटैक से बचाने के लिए। एक दिन एक गुप्तचर को पता चलता है कि राज्य के अंदर लोग दुश्मनों से मिलकर राजा पर अटैक करने का प्लान बना रहे हैं और सारी सीक्रेट बातें दूसरे राज्य के राजा तक पहुंचा रहे हैं। लेकिन ये सब जानने के बाद और जिस चीज़ से ये सारी चीज़ें इधर से उधर हो रही हैं उस चीज़ का पता चलने के बाद भी आप secret message को पता नहीं लगा पा रहे हैं। मतलब आपको मीडियम तो मिल गया है लेकिन आप मैसेज को नहीं निकाल पा रहे हैं, क्योंकि जो अटैकर थे वो लोग एक टेक्निक यूज कर रहे थे जिसको कि हम steganography बोलते हैं। तो टेक्स्ट steganography के बारे में प्रैक्टिकली जाने उससे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर हम टेक्स्ट steganography को यूज क्यों करते हैं। So basically text is a natural choice for steganography because it's everywhere. Letters, poems, even news articles can be subtly altered to hide messages. Imagine a seemingly innocent love letter containing instructions for the king's army to move to a specific location. नहीं समझ आया ना? कोई ना, मैं हूँ समझाने के लिए। तो बेसिकली टेक्स्ट steganography मतलब टेक्स्ट को हाइड करने को बोलते हैं। और आखिर हम इसको ही क्यों यूज करते हैं बहुत सारी जगहों पर, क्योंकि ये ऑलमोस्ट सभी जगह पर यूज होती है। तो अभी हम फिर से आ जाते हैं अपने मंत्री वाले रोल पर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, यहाँ पर अटैकर ने ओपन कर लिया अपने काली मशीन और यहाँ पर वो मैसेज को हाइड करने वाला है। तो ध्यान से देखिएगा और सारे स्टेप्स को नोट करिएगा। तो सबसे पहले अटैकर ओपन करता है अपने कमांड लाइन को और यहाँ पर वो टाइप करता है। अगर आप न्यू यूजर है तो आपको क्या करना है, आपको simply sudo apt update apt upgrade करना है। और अगर आपके पास काली मशीन इंस्टॉल नहीं है आपके लैपटॉप में तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर आई बटन पर क्लिक करके हमारे वीडियो को देख सकते हैं, जिसके अंदर मैंने बताया कि कैसे आप इजी वे में Kali Linux को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर अटैकर अभी मैसेज को इनक्रिप्ट करने जा रहा है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान से देखना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिंपली टाइप करेंगे ईको, उसके बाद मैसेज को ऐड करेंगे जो कि है हमारा महाराज आज शिकार पर जाने वाले हैं। तो इसको अटैकर बेस 64 के अंदर इनक्रिप्ट कर देता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अटैकर के पास इनक्रिप्टेड टेक्स्ट आ चुका है। तो अभी अटैकर क्या करेगा कि इस डेटा को इमेज फाइल के अंदर इंसर्ट करेगा। तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान से देखना है और मेरे साथ साथ ही अपने लैपटॉप के अंदर इसको प्रैक्टिस करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक इमेज को डाउनलोड कर लेते हैं, जिसके लिए हम ब्राउज़र को ओपन करते हैं और यहाँ पर टाइप करते हैं किंग इमेज।
और फिर हम इस इमेज को डाउनलोड कर लेते हैं। इसका हम नाम दे देते हैं king dot P N G. Enter करते हैं, हो गया डाउनलोड। ब्राउज़र को ऑफ करते हैं और अभी हम मूव करते हैं अपने डाउनलोड फोल्डर के अंदर, जिसके लिए हम टाइप करेंगे सी डी डाउनलोड्स, इंटर करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम कमांड डालेंगे एल एस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास आ चुका है किंग डॉट पी एन जी। तो इसी के अंदर हम इस टेक्स्ट को हाइड करने वाले हैं। तो इसके लिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिंपली इको टाइप करेंगे और फिर जो इनक्रिप्टेड मैसेज है उसको यहाँ पर हम कॉपी पेस्ट करेंगे। सिंपली यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। तो हमारा जो मैसेज है वो पेस्ट हो चुका है। और अब हम क्या करेंगे, इसको हाइड कर देंगे इस इमेज के अंदर, जो कि हमारा किंग डॉट पी एन जी। उसके बाद इंटर करते हैं। तो यहाँ पर अटैकर ने किंग डॉट पी एन जी के अंदर मैसेज को हाइड कर दिया है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं मंत्री हूँ, तो यहाँ पर जैसे कि ये इमेज मेरे पास आ चुका है, बट मुझे कोई आइडिया नहीं है कि आखिर इस इमेज के अंदर क्या है और इसका कैसे पता लगाएं। तो मैंने यहाँ पर राज्य के एक साइबर एक्सपर्ट को बुलवाया और उसको बोला कि इस इमेज के अंदर जो भी है वो मुझे निकाल के दे, और अगर वो ये काम कर देता है तो उसे इनाम भी मिलेगा। तो उसके बाद वो साइबर एक्सपर्ट काम पर लग जाता है और अभी आप उस एक्सपर्ट का वर्क स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करता है कि वो एल एस हाइफन एल ए, उसके बाद इंटर करता है। तो यहाँ पर मुझे आपको शायद स्टार्टिंग में ही बताना चाहिए था कि, कि आप एल एस हाइफन एल ए करके चेक कर सकते हैं कि आखिर वो पी एन जी कितने के बी या फिर कितने एम बी की है। तो यहाँ पर मुझे ये पहले ही करना था, बट कोई ना, आप अगर इसको प्रैक्टिकली करेंगे तो आप पहले ही एल एस हाइफन एल ए करके इसको चेक कर लेना कि आखिर ये कितने के बी का है। अभी तो यहाँ पर 16,346 दिखा रहा है। तो यहाँ पर जो मैंने मैसेज को ऐड कर दिया है ये उसके बाद का है। तो अगर आप पहले चेक करेंगे और फिर बाद में चेक करेंगे मैसेज को ऐड करने के बाद, तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा डिफरेंस दिखेगा, जो कि है कि इसका केबी थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, सिंपली इस इमेज को ओपन करके देखने वाले हैं, जिसके लिए हम क्या यूज करेंगे, tail king dot P N G enter करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो इमेज है वो ओपन हो चुका है। मतलब यहाँ पर ये बेस 64 के अंदर ओपन हुआ है। इसी से हम अपने मैसेज को निकालने वाले हैं, जो कि है यहाँ पर लास्ट में आप देख सकते हैं जो मैंने इसके अंदर हाइड किया था। तो मैं आपको इमेज को भी ओपन करके दिखा देता हूँ कि उसमें कुछ चेंजेस नहीं हुई है। सिंपली हम प्लेसेस के अंदर जाएंगे, डाउनलोड्स के अंदर जाएंगे और फिर इस इमेज को ओपन करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो इमेज था वो पहले भी ऐसा ही था और अभी भी ऐसा ही है। मतलब मैसेज को हाइड करने के बाद भी इसके अंदर कुछ चेंजेस नहीं हुई हैं। तो इसको अभी हम कट करते हैं और अपने मैसेज को देखते हैं। तो यह रहा हमारा मैसेज जो कि अटैकर ने इनक्रिप्ट करके इस किंग डॉट पी एन जी के अंदर हाइड किया था। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको डिक्रिप्ट करने वाले हैं। इसको हम सिंपली ऐसे कॉपी करते हैं और फिर यहाँ पर हम टाइप करते हैं इको, यहाँ पर पेस्ट करते हैं इसको और उसके बाद base sixty four hyphen decrypt enter करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास मैसेज आ चुका है जो कि अटैकर ने हाइड किया था, महाराज आज शिकार पर जाने वाले हैं। और इसके बाद जैसे ही वो साइबर एक्सपर्ट मुझे ये चीज़ें बताता है कि इस इमेज के अंदर ये इन्फॉर्मेशन है, उसके बाद मैं क्या करता हूँ कि महाराज को बाहर जाने से रोक लेता हूँ, जिससे कि उनकी जान बच जाती है। और इस चीज़ को परफॉर्म करने का एक और तरीका है, स्टोरी से हटकर वो स्टेप भी मैं आप सबको बता देता हूँ। यहाँ पर इसके अंदर हम एक टूल का मदद लेते हैं जिसका नाम है steghide. इसको आप सिंपली गिटहब से लिंक को कॉपी करके गिट क्लोन करके इंस्टॉल कर सकते हैं और इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, जिसको कि आपको क्या करना है, सिंपली इस वीडियो को क्रोम के अंदर ओपन करना है और वहां से आप इसके गिट क्लोन लिंक को कॉपी कर सकते हैं, क्योंकि आप यूट्यूब में डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स से कॉपी नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, आपको सभी स्टेप्स को अपने नोट्स के अंदर कॉपी करना है और उसके बाद आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप यहाँ पर simply apt-get install steghide का यूज करके steghide को ओपन कर सकते हैं। apt-get install steghide, तो इसका यूज करके आप सिंपली इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इसको मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है तो मैं इसको करता हूँ कट। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सिंपली steghide उसके बाद हाइफन हाइफन हेल्प टाइप करके इंटर करना है। तो यहाँ पर आपको इसका सारा इन्फो मिल जाता है, आप इसको पढ़ सकते हैं और यहाँ पर मैं आपको इसको प्रैक्टिकली यूज करके भी दिखाने वाला हूँ, तो उससे भी आप सीख सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिंपली एक मैसेज को क्रिएट करते हैं और उसको एक टीएक्सटी फाइल के अंदर हाइड करते हैं, जिसके लिए हम यूज करेंगे इको और उसके बाद यहाँ पर हम टाइप करते हैं हेलो और इसके बाद कन्वर्ट करते हैं इस मैसेज डॉट टीएक्सटी के अंदर और उसके बाद इसको हम एंटर करते हैं, एल एस करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास आ चुका है मैसेज डॉट टीएक्सटी। तो अभी हम क्या करेंगे, सिंपली ओपन करेंगे टेल और फिर king dot P N G enter करते हैं। तो यहाँ पर हमने जो पहले हाइड किया था, जो कि मैंने स्टोरी के अंदर आपको बताया था, वो दिख रहा है, बट यहाँ पर क्या करने वाले हैं, हम इसके अंदर भी हाइड करने वाले हैं और मैसेज को। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर सिंपली steghide की मदद से मैसेज को हाइड करने वाले हैं। और उसके बाद यहाँ पर हम टाइप करते हैं steghide, उसके बाद hyphen hyphen embed hyphen E F, के बाद मैसेज डॉट टी एक्स टी या फिर secret dot T X T, जो भी आपने टी एक्स टी फाइल क्रिएट कर रखा है उसको आपको यहाँ पर ऐड करना है। उसके बाद हाइफन सी एफ और फिर hyphen sorry sorry C F के बाद आपको यहाँ पर इमेज फाइल को ऐड करना है जिसके अंदर आपको इसको हाइड करना है। तो हम किंग डॉट पी एन जी के अंदर ही इसको हाइड करने वाले हैं और उसके बाद हाइफन एस एफ और उसके बाद यहाँ पर हम कन्वर्टेड वाला जो फाइल होगा उसको ओपन करने वाले हैं। तो जिसके लिए हम टाइप करेंगे final king dot P N G और फिर हाइफन पी पासवर्ड ऐड कर देते हैं जिससे कि ये और भी प्रोटेक्टेड हो जाएगा। साइबर इंटर करते हैं। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं embedding message dot T X T in king dot P N G done, writing stego file final king dot P N G done, मतलब ये हमारा मैसेज जो है वो हाइड हो चुका है। तो अभी हम टाइप करते हैं L S hyphen L A enter करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो किंग डॉट पी एन जी है वो है 16,346 का और इसी तरह से हमारे पास जो final king dot P N G है वो है 17,371 का।
मतलब यहाँ पर हमारा जो केबी है वो थोड़ा सा इंक्रीज हो चुका है क्योंकि इसके अंदर हमने मैसेज डॉट टी एक्स टी को ऐड किया है। तो यहाँ से तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर थोड़े बहुत चेंजेस हुए हैं, बट नॉर्मल यूजर होते हैं उनको कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर कुछ चेंजेस हुए हैं या फिर नहीं हुए हैं। तो इसके लिए हम अपने जो इमेजेस हैं उसको ओपन करते हैं। इसके लिए हम टाइप करेंगे एट्रियल प्रीव्यूअर और सबसे पहले हम ओपन करते हैं अपने किंग डॉट पी एन जी को। तो यहाँ पर आप इस इमेज को देख सकते हैं और फिर अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर अपने फाइनल डॉट पी एन जी को ओपन करके देखने वाले हैं, जिसके लिए हम टाइप करेंगे यहाँ पर atril previewer final king dot P N G, enter करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो दूसरा फाइनल वाला फाइल है वो भी ओपन हो चुका है। आप इसको सिंपली देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कोई भी चेंजेस नहीं दिखेंगे। तो नॉर्मल यूजर के लिए ये देखना बहुत ही मुश्किल है कि आखिर इस फाइल के अंदर कुछ हिडन मैसेज भी है। तो उस मैसेज को अब हम ओपन करके देखने वाले हैं। इसको मैं कट करता हूँ और फिर यहाँ पर अब हम टाइप करते हैं steghide हाइफन हाइफन इन्फो और उसके बाद final king dot P N G, enter करते हैं। उसके बाद यहाँ पर वाई टाइप करते हैं। यहाँ पर हमारा जो पासवर्ड था वो था साइबर, इंटर करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो एम्बेडेड फाइल है वो है मैसेज डॉट टी एक्स टी। तो अभी हम क्या करते हैं, हमारा जो मैसेज डॉट टी एक्स टी है उसको हम रिमूव कर देते हैं, जिससे कि हमें कंफ्यूजन ना हो कि आखिर हमने जो एक्सट्रैक्ट किया है वो वाला कौन सा मैसेज डॉट टी एक्स टी है और जो हमने पहले क्रिएट किया था वो वाला कौन सा मैसेज डॉट टी एक्स टी है। जिसके लिए हम यूज करेंगे R M hyphen R F और फिर message dot T X T, enter करते हैं। तो हमारा जो मैसेज डॉट टी एक्स टी है वो रिमूव हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे जो हमारा एम्बेडेड फाइल है या फिर मान लो कि हमारा जो फाइनल किंग डॉट पी एन जी के अंदर जो हमने हिडन मैसेज को स्टोर कर रखा है उसको हम एक्सट्रैक्ट करने वाले हैं। जिसके लिए हम यूज करेंगे steghide हाइफन हाइफन एक्सट्रैक्ट। यहाँ पर कोई भी स्पेलिंग अगर मिस्टेक होता है तो आपको एरर आ सकता है, इसलिए आपको इसको ध्यान से देखना है। उसके बाद hyphen S F final king dot P N G enter करते हैं, पासवर्ड डालते हैं साइबर, इंटर करते हैं। तो हमारा जो मैसेज है वो एक्सट्रैक्ट हो चुका है। Root extracted data to message dot T X T, मतलब यहाँ पर इसने एक message dot T X T file create कर दिया है और उसके अंदर उस मैसेज को स्टोर कर दिया है। पहले तो हमारा जो मैसेज डॉट टी एक्स टी था उसको हमने रिमूव कर दिया है R M hyphen R F use करके। तो अभी हम इसको ओपन करके देखने वाले हैं। हम क्या करेंगे, L S hyphen L A type करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास मैसेज डॉट टी एक्स टी आ चुका है। तो अब हम यहाँ पर टाइप करते हैं cat message dot T X T, enter करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो हेलो मैसेज है वो ओपन हो चुका है। सो गाइस, इस तरह से हमने अपने महाराज को सभी खतरों से बचाया। वैसे अभी कहानी खत्म नहीं हुई है, ये तो महाराज के ऊपर बस टेक्स्ट steganography का अटैक था। अभी तो audio steganography, video steganography, image steganography, file steganography से बचाना बाकी ही है। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो यार, क्योंकि अभी पूरी कहानी बाकी है। एंड आई होप कि आप लोगों को ये सेशन पसंद आया होगा। जो भी रिव्यू या फिर डाउट हो वो कमेंट करें, मैं सबको रिप्लाई करके उनके डाउट्स को क्लियर कर दूंगा। मिलते हैं अब स्टोरी के सेकंड पार्ट में, तब तक के लिए stay safe, stay secure and happy steganography.